Pushpa Impossible serial के सभी फैंस को मेरा नमस्कार। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि Pushpa Impossible में कभी सुख, कभी दुख, कभी गम, कभी खुशी का माहौल बना रहता है। तो चलिए इन सब के साथ आज की कहानी शुरू करती हूँ। आज की कहानी में सबसे पहले सीन में दिखाया गया है कि मास्टर जी पुष्पा से फ़ोन पर बात कर रहे हैं, जुगल से और पुष्पा से, और उन्हें बता रहे हैं कि किस तरह से वीरेन के लोग आए थे और सारा माल चेक किया तो उन्हें कहीं कुछ नहीं मिला। ये सारी चीज़ें वो जुगल को और पुष्पा को बता रहे हैं और पुष्पा और जुगल काफ़ी खुश हैं कि मास्टर जी ने वीरेन के लोगों को इस तरह से चकमा दे दिया। ये सारी चीज़ें उनके बीच में बातें होती हैं और इसी दरमियान मास्टर जी से बात करने के दरमियान ही पुष्पा को ये पता चलता है कि मास्टर जी को किस प्रकार से माल छुपा के रखने के लिए जुगल ने बताया है। चूँकि जुगल ये पुष्पा को नहीं बताए हुए है, वो चुपचाप सिर्फ़ मास्टर जी को बताया है तो पुष्पा थोड़ी सी मज़ाक करती कि तूने मुझे क्यों नहीं बताया। अभी मास्टर जी की बातें पुष्पा और जुगल से फ़ोन पे हो ही रही होती हैं, तभी दरवाजे खटखटाने की आवाज़ आती है और अंदर आता है वीरेन सेतलवार। वीरेन सेतलवार को देखकर कुछ देर के लिए तो मास्टर जी स्तब्ध हो जाते हैं कि कहीं वो उनकी बातें तो नहीं सुन लिया जो अभी वो फ़ोन पे पुष्पा और जुगल से कर रहे थे। उसके बाद वीरेन जो है अंदर आता है और एक संतरा उठाता है और मास्टर जी से कहता है कि ये नागपुर के संतरे हैं और इतना संतरा आपको मंगाने की क्या ज़रूरत पड़ गई। इस पर मास्टर जी उसकी बातों का कोई जवाब नहीं देते हैं। तो उसके बाद वीरेंद्र सेतलवाड़ मास्टर जी से कहता है कि वैसे आजकल जितने भी बड़े ऑर्डर हैं वो सभी पटोले के जितने भी बड़े ऑर्डर हैं वो सब पुष्पा और जुगल को मिल रहे हैं, यानी कि उनके ताना बाना को मिल रहा है। कहीं इस सब में आपका तो हाथ नहीं है। हालाँकि आपको इस उम्र में ये काम करना नहीं चाहिए, वरना आपको काफ़ी महँगा पड़ जाएगा। यानी कि यहाँ पे वीरेंद्र सेतलवाड़ जो है मास्टर जी को अच्छी खासी धमकी देता है। बातों ही बातों में तभी उसकी नज़र एक धागे पे पड़ती है और उसकी नज़रें वहाँ पे ठहर जाती हैं। यानी कि उसे शक हो जाता है कि ज़रूर यही सी जगह पे, मतलब कि एक जो बीच में जगह है वहीं जगह पे धागा उसको दिखता है, तो उसे लगता है कि यहाँ पे जो कालीन बिछी हुई है यहाँ से ही कोई बात है जो कि मास्टर जी छिपाए हुए हैं। उसके बाद वो वहाँ से चला जाता है और मास्टर जी ठंडी साँसें लेते हैं। कुछ पल के लिए तो वो वीरेन की धमकी से ज़रूर घबरा जाते हैं, लेकिन फिर अपने आप से कहते हैं कि चाहे तुम जो भी कर लो वीरेन, लेकिन मैं अपनी बेटी पुष्पा का साथ और जुगल का साथ ज़रूर दूँगा। अब इधर अश्विन के ऑफ़िस का माहौल काफ़ी खुशनुमा है, क्योंकि आज अश्विन को अपना केबिन मिला है, अपना पर्सनल चैम्बर मिला है, ऑफ़िस मिला है और खुद मयूर सर अश्विन को उसके ऑफ़िस तक लेकर आते हैं और उसे कहते हैं कि आज से ये तुम्हारा ऑफ़िस है। उस ऑफ़िस के जो बाकी कर्मचारी हैं, जो भी सहकर्मी हैं, सभी बाहर खड़े हैं और सुप्रिया मैम जो हैं, उसे एक बुके देती हैं और कॉन्ग्रेचुलेशन करते हैं। बाकी लोग भी आते हैं और कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं। अश्विन काफ़ी खुश है। उसने कभी ज़िंदगी में भी नहीं सोचा सोचा था कि उसे कभी इतना बड़ा केबिन, इतना बड़ा ऑफ़िस, इतना बड़ा चैम्बर मिलेगा और वो इतना बड़ा अफसर बनेगा। वो सब कुछ, ये सब कुछ उसे सपनों की तरह लगता है और वो चारों तरफ़ देखता है। मम्मी की कई बातें उसे याद आती है, कुछ उसे बचपन के वो बचपन का वो वक्त याद आता है जब दिलीप उसके साथ यातनापूर्ण कार्य करता था, उसकी मम्मी को सताता था, यानी कि पास्ट की कई बातें उसे याद आती है। तभी वहाँ पे सुप्रिया मैम आती हैं और उसे कहती हैं कि वाह अश्विन, तुमने तो एक ही छलांग में इतनी बड़ी तरक्की कर ली है। लेकिन ऐसा है ना अश्विन कि तरक्की करना बहुत आसान बात है, लेकिन तरक्की को बनाए रखना बहुत कठिन काम है। लोग ऊंचाई पे तो पहुँच जाते हैं, शिखर पर पहुँच जाते हैं, लेकिन बने नहीं रह पाते हैं क्योंकि उन्हें कहीं ना कहीं अभिमान हो जाता है। मैं चाहूँगी अश्विन कि तुम इन चीज़ों से दूर रहना। तो अश्विन कहता है कि ज़रूर मैम, मैं कभी अभिमान में नहीं आऊँगा और मैं हमेशा कंपनी के प्रति लॉयल रहूँगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं ताना वाना के वर्कशॉप में, जहाँ की पुष्पा और जुगल के साथ चिराग और दीप्ति भी उनकी मदद कर रहे हैं। पुष्पा काफ़ी खुश है, खुश तो सभी हैं क्योंकि इन्हें बड़ा बड़ा ऑर्डर मिल रहा है और उनका जो पाँच पटोले का ऑर्डर है वो भी नवरात्र के पहले पूरा हो जाना है और पुष्पा काफ़ी खुश है। तो पुष्पा की को इतना खुश देखकर जुगल कहता है कि देख पुष्पा, तू इतना खुश तो हो रही है, लेकिन ये कोई बिजनेस करने का तरीका तो नहीं है। इससे हम बहुत आगे नहीं बढ़ पाएँगे क्योंकि कहीं ना कहीं हम वीरेन के डर के साए में काम कर रहे हैं और अगर हम इसी तरह उसके डर में, उसके दबाव में काम करते रहेंगे तो काम तो चलता रहेगा, लेकिन हम खुल के और तरक्की नहीं कर पाएँगे। इसलिए जितनी जल्दी हो सके हमें वीरेन की चाल से बाहर निकलना होगा, उसके डर के साए से बाहर निकलना होगा। तो फ्रेंड्स, अब आगे चलिए अश्विन के फिर से ऑफिस चलते हैं, जहां अश्विन video कॉल करके पुष्पा को अपना केबिन, अपना चैम्बर दिखा रहा है, अपने ऑफिस का पूरा लुक दिखा रहा है और सभी देखकर खुश हो रहे हैं। चिराग तो बहुत खुश है और पुष्पा भी काफ़ी खुश है। और फिर पुष्पा दीप्ति को कहती है कि जा तू थोड़ा साइड होके पर्सनली बात कर ले, हम हम थोड़ा कुछ और काम कर लेते हैं। तो इधर दीप्ति फ़ोन पे यानी कि video कॉल पे अश्विन को कहती है कि अश्विन मुझे तुमसे कुछ बात करनी है, हम कब मिले? तो अश्विन कहता है कि चलो मैं शाम को ऑफिस से लौटता हूँ तो साथ में बात करते हैं, क्योंकि मुझे भी तुमसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। और उसके बाद ये लोग शाम को एक साथ मिलने का प्लान करते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए अब आगे की कहानी में देखते हैं क्या होता है। तो फ्रेंड्स अब आगे फिर एक बार वीरेंद्र सेतलवाड़ अपने लोगों को मास्टर जी के यहाँ भेजता है, क्योंकि उसे जब वो खुद आया था तो उसे शक हो ही गया था, उसे मालूम है कि मास्टर जी कहाँ माल रखते हैं। तो वो फिर से लोगों को अपने भेजता है और उसके लोग मास्टर जी को रुमाल में कुछ ऐसा चीज़ सूंघा देते हैं कि मास्टर जी बेहोश होके गिर जाते हैं। और उसके बाद वो लोग पूरे घर को खोजते हैं कि वो पॉइंट कहाँ है जहाँ से कि नीचे जाने का रास्ता मिले, और उनको video कॉल पे ये सारा इंस्ट्रक्शन वीरेंद्र सेतलवाड़ देता जा रहा है। उसके बाद वो लोग चीज़ सामान को हटाते हैं वहाँ पे जो फर्नीचर वगैरह है, और उसके बाद उनको वो पॉइंट मिल जाता है। हालांकि मैं जैसा कि बताई कि फ़ोन पे यानी कि video कॉल पे वीरेंद्र सेतलवाड़ जो है उन्हें गाइड कर रहा है। उसके बाद वो लोग उस जगह से नीचे की ओर उतरते हैं और वो लोग वहाँ पर देख लेते हैं कि वहाँ पे उनका पूरा माल रखा हुआ है, यानी कि पुष्पा के ताना बाना का पूरा माल वहाँ पे रखा हुआ है। उसके बाद वीरेंद्र सेतलवाड़ जो है उन्हें इंस्ट्रक्शन देता है कि सिर्फ तुम लोग देख के वापस आ जाओ, जैसे उनका माल जैसे रखा हुआ है पूरा को उसी तरह से ढक वक दो, पहले के जैसा बना दो और उसके बाद तुम लोग वहाँ से वापस आ जाओ। और वीरेंद्र के आदमी वही करते हैं, वो लोग फिर से माल को वापस उसी तरह से रख देते हैं। ऊपर से कालीन के नीचे से जो वो लोग खोले थे उस जगह के ढक्कन को, उसको भी वैसे ही बंद कर देते हैं। और उसके बाद ठीक से फर्नीचर वगैरह रख के वो लोग वहाँ से चले जाते हैं। अब वीरेंद्र सेतलवाड़ जो है कहता है कि पुष्पा तुम्हारे सारे राज अब मेरे पास है। अब इधर सुनील का फोन आता है वीरेंद्र सेतलवाड़ के पास। वो वीरेंद्र सेतलवाड़ से कहता है सुनील कि साहेब जी मैंने पता कर लिया है, कला ने पांच पटोले का ऑर्डर पुष्पा जी को दिया था, पुष्पा जी उसे नौ देने का वादा की हैं। उसके बाद वो सुनील को कहता है कि अब आगे क्या मैं करूंगा, इसके लिए मैं तुम्हें फिर से कांटेक्ट करूंगा। और उसके बाद वो वीरेंद्र सेतलवाड़ भगवान की पूजा करता है, यानी कि माता रानी की पूजा करता है और कसम खाता है कि नवरात्र तो इस बार मैं तुम्हारा जला के राख कर दूंगा पुष्पा, तुम देख लेना।
अब इधर पुष्पा अपने घर में है, कुछ चिंता में ही है, लेकिन गाने गुनगुना रही है और कुछ पटोले का ही काम कर रही है। तभी वहाँ पे कि उसी समय राशि के कॉलेज से, यानी कि एमएस कॉलेज से वहाँ के अकाउंटेंट का फ़ोन आता है और वो पुष्पा से कहता है कि मैम ऐसा है कि मैनेजमेंट ने इस बार पूरे साल का फ़ी एक बार ही जमा करने के लिए कहा है तो आपको पूरे साल का राशि का फ़ी जमा करना होगा। तो इस पर पुष्पा कहती है कि ये क्या कह रहे हैं आप, पूरे साल का फ़ी कैसे जमा किया जा सकता है? तो अकाउंटेंट कहता है कि चूँकि सारे पेरेंट्स तैयार हो गए मैम, आपको भी देना पड़ेगा, केवल आप लोग ही रह गए हैं, मैं कुछ दिन के बाद आपसे फिर से फ़ोन पर बात करूँगा, आप सोच के बताइएगा। यानी कि इस बार फिर राशि का फ़ी साल भर का जमा करने का एक नया समस्या पुष्पा के ऊपर आ गया है और फिर से वो चिंता में पड़ गई है। अभी वो चिंता में डूबी ही हुई है और सोच रही है कि ये कॉलेज वाले हमेशा नए नए नियम निकालते रहते हैं और हम जैसे मिडिल क्लास पेरेंट्स को परेशान करते रहते हैं। अब फ्रेंड्स, इधर फिर से हम लोग अश्विन और दीप्ति के बीच हो रही बातों को देखते हैं। तो अश्विन दीप्ति से कहता है कि दीप्ति, अब सब कुछ अपने पास हो चुका है और मैं चाहता हूँ कि अब हमें बेबी प्लान करना चाहिए। बेबी प्लान करने की बात सुनने के साथ ही दीप्ति थोड़ी सी चिंता में आ जाती है। फिर वो बड़ा ही रोमांटिक अंदाज में कई बातें करता है दीप्ति के साथ और कहता है कि दीप्ति, अब वो वक्त आ गया है कि हमें अब पेरेंट्स बनना चाहिए, माता-पिता बनना चाहिए, ताकि हम इस ज़िम्मेदारी को भी समय रहते पूरा कर लें। लेकिन चिंता में डूबी हुई है दीप्ति कि यहाँ अश्विन जो है बेबी प्लान कर रहा है और मैं इससे कैसे कहूँ कि मैं ये सब कुछ नहीं कर सकती। फिर वो हिम्मत जुटाती है और हिम्मत जुटाकर अश्विन को कहती है कि अश्विन, मैं काफ़ी दिनों से तुमसे कुछ कहना चाहती थी। तो अश्विन कहता है कि हाँ हाँ मुझे याद है, तो कहो ना, मैंने तो अपने दिल की बात कह दी। तो दीप्ति कहती है कि अश्विन, हम अभी माता-पिता नहीं बन सकते हैं। तो अश्विन कहता है कि ऐसा क्यों? तो दीप्ति कहती है कि मैं डॉक्टर के पास गई थी और डॉक्टर ने कहा। तो अश्विन कहता है कि फिर डॉक्टर ने क्या कहा कि हमें पेरेंट्स बनना चाहिए। तो दीप्ति कहती है कि नहीं अश्विन, बहुत चिंता की बात है, मैं माँ नहीं बन सकती हूँ। तो अश्विन कहता है कि ऐसा क्या हुआ? उसके बाद दीप्ति उसे सारा केस संभाल समझाती है और बहुत रोती है और रोते रोते वो अश्विन को सारी प्रॉब्लम समझाती है कि उसे यूट्रस का भी जल्दी से जल्दी ऑपरेशन करवाना पड़ेगा। और ये सारी बातें सुनने के बाद अश्विन के होश उड़ जाते हैं, वो समझ नहीं पाता है कि वो क्या कहे, वो एकदम शॉक्ड हो जाता है ये सारी बातें सुनने के बाद। और अचानक से वो ब्रेक लगाता है गाड़ी में, क्योंकि सामने एक दूसरी गाड़ी आ चुकी है। और उसके बाद आगे ये दोनों काफ़ी टेंशन में तो आ ही चुके हैं, फिर वो घर आने का प्लान करते हैं और कहते हैं कि ठीक है, हम इस मैटर पे घर चलकर बात करेंगे। अब इधर बापोदरा परेशान है कि पुष्पा ने इस बार चौल में नवरात्र का महोत्सव मनाने का प्लान किया है और इसकी वजह से सुशीला तो बहुत खुश है, लेकिन बापोदरा को टेंशन हो रहा है कि इतना पैसा खर्च होगा और क्यों ये सब पुष्पा के साथ सुशीला भी कर रही है और इसके लिए वो सुशीला पे फोर्स बनाता है कि ये सब करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो सुशीला कहती है कि और चौल वाले करते हैं तो मैं क्यों नहीं, और इस बार मैं गरबा भी खेलूँगी और वो किचन में बापोदरा के साथ गरबा भी खेलने लगती है। तो फिर बापोदरा जो है वो कहता है कि अगर इस तरह से तुम लोग करोगे तो इतना बड़ा खर्च का क्या होगा, कहाँ से आएँगे पैसे। तो सुशीला कहती है कि मैं, हम लोग करेंगे मैनेज, मैं करूँगी मैनेज। तो बापोदरा कहता है कि तू कहाँ से लाएगी। अब इसके आगे चलते हैं हम लोग, जरा सा सुन ले कि चिराग जी क्या कह रहे हैं। तो चिराग जैसे ही अपनी मम्मी के पास आता है तो मम्मी को उदास देखता है तो कहता है खुश करने के लिए कि क्या मस्त गाड़ी है ना अश्विन भाई की। तो पुष्पा कहती है कि हाँ। तो कहता है कि मैं तो सोचता हूँ कि मैं भी एक गाड़ी ले लूँ। तो उसमें कहती है कि तेरी बाइक ही ठीक है, अभी गाड़ी का क्या करेगा, बापोदरा को खुश करना है क्या। तो इस पर चिराग कहता है कि बापोदरा को मैं क्या खुश करूंगा, वो तो मेरे और पन्नू के बीच में जहर घोल रहा है। पन्नू को ब्रेन वॉश कर दिया है कि मेरा रिद्धि के साथ चक्कर चल रहा है, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। पन्नू भी मुझसे बात नहीं करती है, सब नाराज रहते हैं। तो इस पे पुष्पा कहती है कि ऐसा सब कुछ चल रहा है, तू मुझे आज बता रहा है। तो इस पर चिराग कहता है कि तू तो खुद ही परेशान रहती है मम्मी, और क्या तुझे बताता, ये तो बापोदरा का रोज का काम है, वो मुझे और पन्नू को एक साथ पसंद कहाँ करता है। तो पुष्पा कहती है कि तू ठहर, मैं कुछ ना कुछ तो जरूर करूंगी। अब इधर दिखाया गया है कि प्रार्थना कमरे में पढ़ाई कर रही है तो बापोदरा वहां आता है, उसके सर पे हाथ रखता है, उसका हाल समाचार पूछता है और कहता है कि तू क्या सोच रही है, उस सर चोर के बारे में सोच रही है, छोड़ दे उसके बारे में सोचना, मैं तेरा पापा हूँ ना, एक से एक लड़का तेरे लिए लाऊंगा। उसके बाद वो अपने पॉकेट से अपना मोबाइल निकालता है, उसके बाद वो वो video क्लिपिंग दिखाता है जो उसने न्यूज स्पॉट के ऑफिस में जब चिराग पार्टी कर रहा था तो उसने रिद्धि और चिरा, चिराग का डांस करते हुए लिया था क्लिपिंग। वो दिखाता है प्रार्थना को और कहता है कि तू सोच रही होगी कि मेरे पास कहाँ से आया, तो क्या करूँ बेटा, नज़र रखनी पड़ती है, उस दिन मैं भी तेरे पीछे गया था, देख किस तरह से ये रिद्धि के साथ डांस कर रहा है। तो प्रार्थना और उदास हो जाती है। तो फिर से एक बार बापोदरा कहता है कि उदास होने की कोई ज़रूरत नहीं है बेटा, मैं हूं ना तेरा पापा, मैं तेरे लिए एक से एक लड़का लाऊंगा, तू भूल जा इस सर चोर को, ये दिलीप का बेटा है और कभी भी नहीं सुधरेगा।
मैं तेरे लिए ऐसा लड़का लाऊँगा ना कि सारी दुनिया देखती रह जाएगी। भावुक होकर प्रार्थना जो है अपने पापा के गले लग जाती है और दृश्य को सुशीला देख के उसकी भी आँखें भर आती है। तो फ्रेंड्स, आज के एपिसोड की कहानी बस यहीं तक थी। अब कल के एपिसोड में ये दिखाया जाएगा कि वीरेंद्र सेतलवाड़ पुष्पा को फ़ोन पर धमकी दे रहा है। नवरात्र का माहौल है चारों तरफ़ चौल में, और वो धमकी देकर बोलता है कि ये नवरात्र तो, तो तेरा गया, तू देख इस नवरात्र पर मैं क्या करूँगा पुष्पा। और उसके बाद तभी पकिया जो है आके बताएगा कि ताना बाना में आग लग गया है। यानी कि फ्रेंड्स, लगता है कि वीरेंद्र सेतलवाड़ ने नवरात्र पर पुष्पा के ताना वाना वर्कशॉप में आग लगा दिया है। तो फ्रेंड्स, अब आगे क्या होगा और कहानी क्या मोड़ लेगी, ये हम लोग आने वाले एपिसोड में देखेंगे। फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। Bye bye friends.